I think I am live. अगर मैं लाइव हो जाऊं तो फटाफट से बता देना। एक्चुअल में आजकल थोड़ा सा दिक्कत चल रहा है कि जो है वो इंटरचेंज हो जाती है, यूट्यूब की तरफ से भी थोड़ा सा दिक्कत चल रहा है। आ, लाइव हो गया, बहुत बढ़िया, शानदार एकदम। नमस्कार दोस्तों, मैं Rahul Mishra और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel SSCtube powered by oliveboard पर। तारीख है 8 अक्टूबर और आज मना रहे हैं हम भारतीय वायुसेना दिवस, यानी कि इंडियन airforce डे जो है वो आज मनाया जाता है। और भारतीय वायुसेना की बात की जाए तो भारतीय वायुसेना के अभी हाल ही में जो वायुसेना अध्यक्ष हैं वो बदल गए हैं, उनका नाम आप अगर बता सके तो मजा आ जाएगा मुझे। तो फिलहाल आज देख लेते हैं फटाफट से कि आज हमारे current affairs में कौन-कौन सी हेडलाइंस हैं और इसमें आपके कल के current affairs भी आपके शामिल हैं। जब भी मैं आज छुट्टी लेता हूं, आज तबीयत मेरा थोड़ा सा ठीक है, आराम कर लिया मैंने बाकायदा पूरा, कल पूरा दिन आराम किया, आज थोड़ा सा ठीक लग रहा है, शायद बॉडी आराम मांग रही थी। कल का current affairs आपके पास नहीं आया था, उसके लिए माफी चाहूंगा। और चलिए आज हेडलाइन देखते हैं, आज की हमारी हेडलाइंस क्या है। आज की हमारी हेडलाइंस में 1 से लेकर 31 अक्टूबर तक इस बार जो मनाया जाएगा वो होगा स्तन कैंसर जागरूकता माह। तो 1 अक्टूबर जो है वो आपका ब्रीस्ट कैंसर अवेयरनेस मंथ के रूप में मनाया जा रहा है। 7 अक्टूबर को मनाया गया विश्व कपास दिवस यानी कि world cotton day. Benjamin List और डेविड मैकमिलन को मिला है 2021 का रसायन नोबल। तंजानिया के अब्दुल रज्जाक गुरनाह को मिला साहित्य का नोबल। अब केवल 2 पुरस्कारों की घोषणा और होना बाकी रह गई है, पीस और इकोनॉमिक्स। पेरिस जलवायु समझौते की पुष्टि करने वाला तुर्की अंतिम जी ट्वेंटी देश बना है। 2023 में पहली बार अफ्रीकी पैरालंपिक खेलों की मेजबानी करेगा घाना। मैग्नस कार्लसन ने मेल्टवाटर चैंपियन शतरंज टूर खिताब जीता। 2022 बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेलों से हटी हॉकी इंडिया। 6 अक्टूबर 2021 से शुरू हुआ भारत जापान समुद्री अभ्यास जिमैक्स। ऐश्वर्या तोमर ने जीता है जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप में गोल्ड। भारतीय हॉकी खिलाड़ी गुरजीत कौर ने सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी का अवार्ड जीता है। सैनिटरी नैपकिन प्रदान करने के लिए आंध्र प्रदेश एक कार्यक्रम चला रही है, उसका नाम होगा स्वच्छ कार्यक्रम। असम में लॉन्च हुआ भारत का पहला ई फिश मार्केट ऐप फिश वाले। एयरटेल ने किया भारत का पहला ग्रामीण 5G परीक्षण। वीडियो को थोड़ा सा शेयर कर दीजिए, अभी भी बहुत कम लोग हैं। वाणिज्य मंत्रालय ने जारी की औद्योगिक पार्क रेटिंग प्रणाली की रिपोर्ट। शिक्षाविद सुश्री सरिता सिंह को मिला चैंपियंस ऑफ चेंज का award, champions of change award मिला है। भगत सिंह कोश्यारी जी ने इनको ये प्रदान किया।
उत्तर प्रदेश भारत में सूक्ष्म कणों का सबसे बड़ा उत्सर्जक। जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व का नाम बदलकर कर दिया जाएगा रामगंगा नेशनल पार्क। अटल बिहारी वाजपेयी के पूर्व निजी सचिव शक्ति सिन्हा का भी हाल ही में निधन हो गया। रामायण के रावण रहे अरविंद त्रिवेदी का भी हाल ही में निधन हुआ। रुक जाइए और पछताइए, यह सोचकर कि मैं क्यों रुक गया, या फिर चलते रहिए और खुद को खुद पर गर्व करने का एक मौका दीजिए। कभी-कभी ऐसा भी होता है ना कि आप कोई काम करते हैं और आपको लगता है कि अरे वाह ये आपने किया है, मतलब खुद को भी फीलिंग आती है। यहाँ जो आज की लाइन में आपसे बोलना चाहता हूँ, ये मैंने कल भी आपको बताई थी कि किसी भी चीज को पाने का जो सबसे बढ़िया तरीका है, सबसे आसान तरीका है, जिसमें एफर्ट बहुत कम लगता है, वो है कंटिन्यूटी। जितना आप कंटिन्यूअस रहेंगे, यानी कंटिन्यूअस रहेंगे। एक मास्टर साहब थे हमारे, वो कंटिन्यूअस को कंटिन्यूअस बोला करते थे, तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है कंटिन्यूअस बोलना। तो जितना आप कंटिन्यूअस, कंटिन्यूअस रहेंगे उतना ही जल्दी आप अब लक्ष्य को प्राप्त करेंगे। और जितना बार बार आप अपने आप को ब्रेक करेंगे, जैसे मैं आपको बताऊं, अगर मैं daily current affairs कर रहा होता हूं तो मुझे बहुत आसानी होती है current affairs करने में, लेकिन मैं एक दिन का भी अगर गैप ले लेता हूं तो पिछली न्यूज को कवर करने में मतलब पसीने छूट जाते हैं। कंटिन्यूटी बहुत ज्यादा जरूरी है, निरंतरता बहुत ज्यादा जरूरी है। आपका मन नहीं करेगा, आपका मन करेगा यार चलो आज आराम कर लेते हैं, लेकिन जब आपका मन करे आराम करने के बारे में तो एक बार ऐसा सोचिएगा यार तीन दिन की जो कंटिन्यूटी है वो ब्रेक हो जाएगी, या छह दिन की जो कंटिन्यूटी है वो ब्रेक हो जाएगी। और बड़े-बड़े रिकॉर्ड बनाने की कोशिश करिए कि 120 दिन लगातार हमने पढ़ाई करी, 120 दिन जो है लगातार हमने एक्सरसाइज करी, तब आपको मजा आएगा। कंटिन्यूटी बहुत इंपॉर्टेंट है। संडे वनडे जो होते हैं ना, वो हम लोग की लाइफ में नहीं है। कहते हैं ना कि जब तक हम कुछ बन ना जाए तब तक संडे वनडे हमारे लिए नहीं। संडे वनडे उन लोगों के लिए है यार जो शाहरुख खान है और जो जिनके पास पैसा वैसा आ गया, जो अपनी लाइफ में पूरा सेटल हो गए। अपन लोगों के लिए कोई संडे वनडे नहीं है। अपनों को हर दिन काम करना है, कोई संडे नहीं, कोई संडे मत बनाओ, कोई छुट्टी मत बनाओ, कोई भाई, भाई की शादी मत मनाओ। जब तक सफल ना हो जाओ तब तक कुछ मत मनाओ, त्याग दो सब कुछ। एक दो साल की बात है, फिर अपने आप सही हो जाएगा। तो प्रीवियस डे रिवीजन कर लेते हैं। ओ माय गॉड, इसमें मेरी मदद करना थोड़ा सा। विश्व शिक्षक दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? 5 अक्टूबर को। 2021 के लिए भौतिकी का नोबेल पुरस्कार विजेता किसको मिले हैं? 3 लोगों को मिला है, Syukuro Manabe, Klaus Hasselmann, Giorgio Parisi. तो all of the above is the right answer. 4 October 2021 को पेरू में आयोजित आईएसएसएफ जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप की महिलाओं की 25 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में नामिया कपूर, यहाँ पे नामिया कर लीजिएगा, नाम मैं बार बार सही नहीं कर पा रहा हूँ, नामिया कपूर ने कौन सा पदक जीता है? गोल्ड मेडल जीता है उन्होंने वहां पर। भारत और किस देश के बीच द्विवार्षिक समुद्री श्रृंखला ओसेनडेक्स के चौथे संस्करण का आयोजन किया गया? संस्करण जरूर याद रखें, फोर्थ एडिशन था ये, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में आयोजित होता है। भारत भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले का कौन सा संस्करण 14 से लेके 27 नवंबर 2021 तक आयोजित करेगा? तो 1980 में इसकी शुरुआत हुई थी, 40वां संस्करण जो है वो उसको शुरू करेगा। 4 अक्टूबर 2021 को एक दिवसीय राष्ट्रीय शिक्षुता मेला का आयोजन किसने किया या करवाए करवाया? तो वह है स्किल इंडिया, ठीक है। और स्किल इंडिया इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर वर्तमान समय में सचिन तेंदुलकर है, पहले प्रियंका चोपड़ा थी, तो प्रियंका चोपड़ा स्किल इंडिया जो है और इसमें ब्रांड एम्बेसडर करेक्ट कर लीजिए, किसी ने कमेंट किया था सर आपने इधर बता दिया उधर बाद में गलत लिखा हुआ है वहां पे, उसको चेंज कर लीजिएगा। स्किल इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर वर्तमान समय में सचिन तेंदुलकर है। 5 अक्टूबर को लखनऊ में आजादी at the rate seventy five new urban India transforming urban landscape सम्मेलन सह स्कोप का उद्घाटन किसने किया है? तो ये हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया था। 4 अक्टूबर 2021 को किस राज्य ने मनरेगा श्रमिकों के मानदेय में वृद्धि करने की घोषणा की है? तो वह है उत्तर प्रदेश। अमृतांजन हेल्थ केयर ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो मीराबाई चानू और बजरंग पुनिया दोनों को ही उन्होंने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। दालचीनी की संगठित खेती शुरू करने वाला देश का पहला राज्य वही जिसने हींग की खेती भारत में पहली बार की है, वो है हिमाचल प्रदेश, ठीक है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने वुमेन फॉर क्लाइमेट कार्यक्रम की शुरुआत की है? तो वीमेन फॉर क्लाइमेट कार्यक्रम की जो शुरुआत है वो महाराष्ट्र सरकार ने की है, ताकि महिलाओं को जो है वो सिटीज फोर्टी नेटवर्क से जोड़ा जा सके और महिलाओं की भागीदारी ली जा सके क्लाइमेट चेंज में। और अब बारी है जिसके लिए आप यहां पर मौजूद हैं, आज के Current Affairs. आज के Current Affairs में पहला ये है कि सितंबर माह जो हमने मनाया था वो पोषण माह के रूप में मनाया था, जबकि जो आपका अक्टूबर माह मनाया जा रहा है वो 1 से लेकर 31 अक्टूबर तक आपका स्तन कैंसर जागरूकता माह के रूप में मनाया जा रहा है। महिलाओं में होने वाली सबसे कॉमन बीमारी जो है वो स्तन कैंसर है, उसके कई सारी वजह होती हैं। स्तन कैंसर के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए 1 से लेकर 31 अक्टूबर तक प्रति वर्ष स्तन कैंसर जागरूकता माह मनाया जा रहा है और इसका गुलाबी रिबन जो है वो स्तन कैंसर जागरूकता का एक अंतर्राष्ट्रीय प्रतीक होता है। गुलाबी कलर का एक रिबन होता है, उससे जरिए इसको दर्शाया जाता है। विश्व कपास दिवस हर साल कब मनाया जाता है? विश्व कपास दिवस यानी कि वर्ल्ड कॉटन डे है, प्रतिवर्ष 7 अक्टूबर को मनाया जाता है। अगर हम कॉटन की बात करें तो भारत कॉटन के उत्पादन के मामले में विश्व का दूसरा देश है, जबकि उपभोक्ता के मामले में हम पहले नंबर पर हैं। चाइना जो है वो उत्पादन के मामले में, एक कॉटन बनाने के मामले में, कॉटन को प्रोड्यूस करने के मामले में विश्व में पहले नंबर पर आता है, भारत दूसरे नंबर पर आता है। आपको यही पूछा जा सकता है कि विश्व कपास दिवस कब मनाया जाता है, तो 7 अक्टूबर को मनाया जाता है। कौन ऐसी संस्था है जो इसको समर्थित करती है? तो वो है डब्ल्यूटीओ। डब्ल्यूटीओ यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन द्वारा इस दिन को मनाया जाता है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय जो है वो जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। कल ही परसों, परसों ही मैंने आपको बताया था कि जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। वर्तमान समय में इसकी जो हेड बनाई गई है, पहली बार किसी महिला को वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का हेड बनाया गया था। उनका नाम बता सकते हैं आप जी, उनका नाम है नकोजी या गोजी अकोंजो इवला, नकोजी ओकोंजो इवला, E V इवेला, है ना। नकोंजी ओकोंजो इवेला जो है वो वर्तमान समय में डब्ल्यूटीओ की महानिदेशक है। तो विश्व कपास दिवस प्रत्येक साल 7 अक्टूबर को मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम रहेगी कॉटन फॉर गुड, यानी कि अच्छाई के लिए कॉटन। मैंने आपको बता ही दिया है कि भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा कपास उत्पादक और सबसे बड़ा उपभोक्ता है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन हमने चर्चा कर ही ली है कि इसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। 1995 में फाउंड किया गया था। वर्तमान समय इसकी प्रेसिडेंट कौन है? नकोजी ओकोंजो इवेला, NOI, है ना। अब बात कर लेते हैं अक्टूबर में जो इंपॉर्टेंट डेज हैं जो हमें जरूर याद रखने चाहिए। जैसे 1 अक्टूबर को हमने मनाया अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस, 1 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय कॉफी डे भी मनाया और 1 अक्टूबर को विश्व शाकाहार दिवस भी मनाया। 2 अक्टूबर को गांधी जयंती मनाई और उसी दिन अहिंसा दिवस भी मनाया। 5 अक्टूबर को वर्ल्ड टीचर डे मनाया और आज हम लोग मना रहे हैं इंडियन airforce डे। वर्तमान समय में विवेक राम चौधरी, किसी ने बताया था कि नहीं बताया था? किसी ने नहीं बताया, बता दिया करो भाई। विवेक राम चौधरी जी जो हैं वो आपके क्या बन गए हैं? आपके airforce के, यानी कि आपकी भारतीय वायुसेना के नए अध्यक्ष बन गए हैं। वर्ल्ड पोस्टल डे यानी कि विश्व डाक दिवस हम लोग कल मनाएंगे। International day of girl child यानी कि बालिका दिवस जो है वो आपका 11 अक्टूबर को मनाया जाएगा। विश्व मानक दिवस यानी वर्ल्ड स्टैंडर्ड डे 14 अक्टूबर को मनाएंगे। 15 को मनाएंगे ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे, 15 को मनाएंगे वर्ल्ड स्टूडेंट डे, विद्यार्थी दिवस भी मनाएंगे। 16 अक्टूबर को वर्ल्ड फूड डे, 16 सितंबर को हम लोग ओजोन डे मनाते हैं, 16 अक्टूबर को खाना दिवस मनाते हैं, तो यानी खाद्य दिवस। 17 अक्टूबर को international day of eradication of poverty यानी कि गरीबी का उन्मूलन का दिवस 17 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो 15 16 ठीक है, स्टूडेंट हैं खाना खाएंगे गरीबी हटाएंगे, स्टूडेंट हैं खाना खाएंगे गरीबी हटाएंगे, 15 16 17। 20 को मनाएंगे वर्ल्ड स्टैटिक डे यानी कि विश्व सांख्यिकी दिवस। और 24 अक्टूबर यूनाइटेड नेशन डे आप सभी को पता होगा। तो 31 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय सॉरी राष्ट्रीय एकता दिवस यानी कि सरदार पटेल जी की जयंती हम लोग मनाएंगे। अच्छा, सरदार पटेल जी की जो विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा है उसको किस कंपनी ने बनाया, कहां पर है ये तो आपको पता है, गुजरात के नर्मदा के केवड़िया जिले में है। रामवी सुतर आर्किटेक्ट थे। कंपनी कौन है जिसने इसको बनाया था, बताइए बताइए, कंपनी कौन है? जी हाँ, 15 अक्टूबर को एपीजे अब्दुल कलाम की जयंती भी मनाते हैं। सोनू डंडोटिया बहुत बढ़िया, संती कुमार, विवेक राम चौधरी बहुत अच्छे जी। लैरसन एंड टर्बो, ये टुब्रो है, लैरसन एंड टर्बो नहीं है, टर्बो ना कर बोला करें, टुब्रो है, L N T, Larsen and Toubro, ठीक है। हाँ बताया था ना विवेक राम चौधरी, आपने देखा ही नहीं, अच्छा बताया था आपने, ठीक है। इसकी हाइट जो है वो 182 मीटर है, L N T Larsen and Toubro है, टुब्रो। रसायन विज्ञान में साल 2021 के लिए नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया है? तो ये आप देखो, इस बार नोबेल पुरस्कार के जो ये लोग फोटो जारी करते हैं वो कुछ इस तरीके के जारी करते हैं, इसमें समझ ही में नहीं आता, इनको कहीं मिल जाए तो हम लोग पहचान ही नहीं पाएंगे। इनका नाम है Benjamin List and David Macmillan. देखो हाइपोथेसिस देखो, मतलब मेरी भी काल्पनिकता देखो, मैं कह रहा हूँ ये मिल जाए कहीं तो इनको पहचान ही नहीं पाएंगे, ये मुझे कहाँ मिलेंगे। चलिए फिलहाल इनकी अच्छी तस्वीर आपके सामने है। इनका नाम है बेंजामिन लिस्ट और ये है डेविड मैकमिलन। ये है बेंजामिन लिस्ट और ये है डेविड मैकमिलन। ये कौन है? डेविड मैकमिलन। इनको रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया। रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार इस बार क्यों दिया गया? देखिए एक्चुअल में क्या होता है कि रसायन विज्ञान में इन्होंने खोज की है मिरर मॉलिक्यूल्स की। मिरर मॉलिक्यूल्स मतलब कि जो मॉलिक्यूल होते हैं, जैसे आपने देखा होगा कि कुछ मॉलिक्यूल का विन्यास एकदम ठीक ठाक होता है, ओ यहाँ पे लगा होता है या सी एच यहाँ पे लगा होता है या इस तरीके कुछ होता है। तो इसका मिरर इमेज जब बनाएंगे तो एच ऐसा यहाँ पे आ जाएगा, सी एच यहाँ पे आ जाएगा, ओ यहाँ पे आ जाएगा। अक्सर क्या होता है, ये केमिकल फॉर्मूला सेम होने की वजह से ओरिएंटेशन अलग अलग नहीं होता इनका। आप इसे आइसोमेरिज्म आपने पढ़ा होगा, समावयवता आपने पढ़ी होगी। मैं केमिस्ट्री नहीं पढ़ाने जा रहा हूं, आपको बेसिक फंडामेंटल बता रहा हूं कि इनको क्यों दिया गया नोबेल, इन्होंने ऐसी कौन सी खोज कर दी। तो होता यह था कि कुछ दवाई कंपनियां जो होती थी वो मिरर मॉलिक्यूल का इस्तेमाल कर लेती थी गलती से, लेकिन मिरर मॉलिक्यूल जो होता है वो आपका एक्चुअल मॉलिक्यूल से काफी भिन्न हो सकता है। ऐसे कई सारे उदाहरण हैं। तो ऐसी स्थिति में पता लगाना कि ये मिरर मॉलिक्यूल है कि ये नॉन मिरर मॉलिक्यूल है, ये बड़ा दिक्कत हो जाती थी। तो इन लोगों ने एक उपकरण बनाया, एक डिवाइस बनाई जिसके जरिए हम मिरर मॉलिक्यूल पता कर सकते हैं कि ये मिरर मॉलिक्यूल है और उसको आपको दवाई में प्रयोग नहीं करना। एक दवाई चली थी पायराडाइसिन, पायरा पायराडीन, उस वो मॉर्निंग सिकनेस के लिए थी। जैसे सुबह सुबह जो लोग उठते हैं ना उनको बड़ा ढीला ढीला फील होता है। तो मेरा current affairs आने लगा तो उनको ढीला ढीला फील नहीं होगा, लेकिन उनको बड़ा वाला फील होता था, तो वो लोग दवा खा लेते थे, डेली दवा खाते थे। और ये बाद में पता चला कि जो कंपनी इसको बना रही थी वो इसका मिरर मॉलिक्यूल यूज कर रही थी, जिसकी वजह से जो भी महिलाएं इसे प्रयोग कर रही थी, जब वो गर्भवती होती थी, जब उनके जब बेबी आता था तो वो बेबी को पूरी तरह से नष्ट कर देती थी और इसकी वजह से कई सारे जो होते थे वो गर्भपात हो जाते थे। बाद में पता चला, फिर ये पता चला यार ये तो बहुत गड़बड़ चीज है, अब तो पता चलना चाहिए मिरर मॉलिक्यूल। तो काफी समय से इसके बारे में खोज हो रही थी। हाल फिलहाल बेंजामिन लिस्ट और डेविड मैकमिलन ने इसकी खोज कर दी है और इसीलिए उन्हें 2021 का रसायन विज्ञान का नोबेल मिला है। वाकई में नोबेल प्राइज लायक ये चीज थी, ठीक है। और इसका बहुत बड़ा प्रभाव जो है वो दवा कंपनियों पर पड़ेगा। वो जान पाएंगे कि कौन सा मॉलिक्यूल उन्हें प्रयोग करना है, कौन सा तत्व उन्हें प्रयोग करना है, कौन सा तत्व उन्हें प्रयोग नहीं करना है। इसके अलावा आप सभी, क्योंकि अभी जो mts का एग्जाम चल रहा है उसमें आज का तो पूछेगा नहीं कि भाई आज नोबेल किसे मिला है, उसे तो पुराना ही नोबेल पूछेगा। तो जिनका mts का एग्जाम है उनके लिए मैं लिस्ट लेकर के आया हूं। लिस्ट में याद रखिए, पिछली बार केमिस्ट्री का नोबेल जेनिफर डुडना और इमैनुअल चारपेंटियर को मिला था। इनकी खोज भी बड़ी तगड़ी थी। अगर आपको नीली नीली आंखों वाले बच्चे चाहिए तो आप जीनोम एडिटिंग करवा सकते हैं। जीनोम एडिटिंग क्रिस्पर टेक्निक के लिए इनको ये मिला था। अब आजकल पूछता है कि नोबेल पुरस्कार किस लिए मिला था, ऐसा मत सोचा करो। अच्छा, पिछले जो आपकी इच्छा हो रही है सर पुराने वाले रिवाइज करा दीजिए, पुराने वाले रिवाइज करा देते हैं। देखिए, आपका जो नोबेल पुरस्कार है वो छह विधाओं में दिया जाता है, छह फील्ड में दिया जाता है, जिसमें से मेडिसिन का नोबेल जो है वो इस बार मिला था डेविड जूलियस को और आर्डम पाटापोशियन को। इन्होंने क्या कर दिया, नए तरीके के पेन किलर बनाएंगे, नर्वस सिस्टम को समझने में आसानी होगी।
नोबेल प्राइज फिजिक्स में इस बार मिला है साक्यूरो मानाबे और क्लास हेसलमैन को और जॉर्जियो पायरेशी, परेशी को। ये पायरेशी भी आप इसे पढ़ सकते हैं, मैं इनकी ट्रिक बना रहा हूं तो मैंने इसमें पायरेसी प्रयोग किया है इसको। ये अर्थ का क्लाइमेट और फिजिकल मॉडलिंग करी है अर्थ के क्लाइमेट की, और ये इसलिए इनको दिया गया है। इसके अलावा साहित्य के क्षेत्र में भी नोबेल पुरस्कारों की घोषणा हो गई है। ये जो आप देख रहे हैं ये तंजानिया से आते हैं। तंजानिया कहाँ पर है, ये किस महाद्वीप में है भैया? ये अफ्रीका महाद्वीप में है। और तंजानिया महाद्वीप, तंजानिया की राजधानी है दो दो माह। इनकी कितनी माह है? इनकी दो दो माह है। और सामिया सुलू अंसारी, सामिया सुलू अंसारी तंजानिया की राष्ट्रपति बनने वाली पहली महिला है। तंजानिया की राष्ट्रपति बनने वाली पहली महिला है। तो अब्दुल रजाक गुरनाह जो है वो इनका नाम है। अब्दुल रजाक गुरनाह जो है ये किस देश से बिलोंग करते हैं? तंजानिया से। और इन्हें साहित्य के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार प्रदान हुआ। तो आप देख सकते हैं कि हमने पहले मेडिसिन का देखा, मेडिसिन के बाद हमने केमिस्ट्री का देखा, केमिस्ट्री के बाद हमने फिजिक्स का देखा, और फिजिक्स के बाद हमने यहाँ पर देख लिया है साहित्य का, लिटरेचर। और कल ही बवाल हो गया जैसे ही ये साहित्य के नोबेल आए, भाई इसमें से अभी तक आठ लोगों को ये पुरस्कार मिल चुके हैं कुल मिलाकर, और इस बार के नोबेल पुरस्कार में अभी तक एक भी महिला ने नोबेल पुरस्कार नहीं जीता है। बस बवाल चालू, भाई महिलाओं को क्यों नहीं दिया, ये क्यों नहीं दिया। तो अब कई सारे न्यूज जो हैं वो पीस के लिए बोल रहे हैं कि ये पक्का किसी महिला को ही मिलना चाहिए, वरना नोबेल पुरस्कारों पर बवाल उठ जाएगा। अरे जो काबिल है उसको दो ना, क्या महिला पुरुष लगाए हुए हो, खुद ही बांटते हो कि ये महिला है ये पुरुष है, फिर उसमें समानता करते हो, नहीं हमें महिलाओं के लिए समानताओं का अधिकार चाहिए। ये यार द्विअर्थी वाला, मतलब कि दो राह पर चलने वाला ठीक नहीं रहता। या तो पुरुष और महिला को एकदम बराबर कर दो, या फिर कह दो कि नहीं ठीक है महिलाओं को अलग अधिकार ही दिए जाए। सही है ना, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? चलिए आप क्या सोचते हैं इस बारे में बताइएगा। मैं इस बारे में कुछ नहीं सोचता हूं, मैंने आपकी एक बहस को मुद्दा दिया है, उसमें समझते हैं कि क्या आपको लग रहा होगा। तो अभी पीस बाकी है, इकोनॉमिक्स बाकी है, आज या कल में अनाउंस हो जाएगा, उसके बारे में चर्चा करेंगे। साहित्य में दिए जाने वाले नोबेल पुरस्कार की घोषणा कर दी गई है। अब्दुल रजाक गुरनाह को यह पुरस्कार दिया है क्योंकि उन्होंने उपनिवेशवाद के प्रभावों के बारे में यहां पर बात की है। ठीक है, कह रहे नहीं सोचते। सर मैथ के नोबेल का नाम क्या है? क्या आरक्षण है? हाँ आरक्षण है। बेस्ट should win, हमें हमेशा यही होना चाहिए कि जो सबसे बेस्ट है उसको जीतना चाहिए, खासकर पुरस्कारों में तो ये होना चाहिए। बाकी जगह जहां पर आपको बस में सीट देनी है वहां मानते हैं कि महिलाओं को सीट मिलनी चाहिए, क्योंकि समाज जो है वो अलग तरीके का है, वो ठीक है, वहां पे ठीक है कि बस में महिलाओं की सीट रिजर्व होनी चाहिए, आने जाने के लिए उनको सुविधाएं होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि अभी भी पुरुष की जो मानसिकता है वो उस स्तर पर नहीं पहुंची है, मुझे ऐसा लगता है। चलिए आगे चलते हैं और अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा किलर पॉइंट पे। नोबेल पुरस्कारों की शुरुआत कब हुई थी? 1901 में। प्राइज मनी अब आज की डेट में कितना है? 9 million Swedish krona, 9 million Swedish krona. Field जिनमें नोबेल दिया जाता है, छह फील्ड हैं जिनमें नोबेल देते हैं, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, मेडिसिन में, एम फॉर मेडिसिन है ना, और इकोनॉमिक्स में, और पीस में, और कौन सा रह गया एक, फिजिक्स केमिस्ट्री में, हाँ लिटरेचर, लिटरेचर साहित्य में। सिलेक्शन कौन करता है? फिजिक्स केमिस्ट्री और अर्थशास्त्र का जो देते हैं वो रॉयल स्वीडिश एकेडमी देती है।
इसका चुनाव कौन करता है? रॉयल स्वीडिश एकेडमी करती है, ठीक है। चिकित्सा का नोबेल जो है वो रॉयल स्वीडिश एकेडमी द्वारा सेलेक्ट नहीं किया जाता है, इसको सेलेक्ट करता है कैरोलिंस्का इंस्टीट्यूट। इसको कौन सेलेक्ट करता है? कैरोलिंस्का इंस्टीट्यूट, चिकित्सा का क्षेत्र का। लिटरेचर को जो है वो सेलेक्ट करता है Swedish academy, Swedish academy. Peace या शांति पुरस्कारों को सेलेक्ट करती है। नॉर्वे की जो संसद है, नॉर्वे की संसद में पांच सदस्यीय कमेटी होती है, पांच सदस्यीय कमेटी होती है। कौन सी कमेटी? पांच सदस्यीय कमेटी होती है। एक तो पेन पीछे चलता है, मैं बोलता आगे हूं तो पिछला छूट जाता है। पांच सदस्यीय कमेटी जो है उसका चुनाव करती है। मलाला यूसुफजई जो है अभी तक सबसे कम उम्र की नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली महिला है, उन्होंने सत्रह साल में ये पुरस्कार प्राप्त किया है, व्यक्ति है। और जॉन बी गुड इनफ जो सबसे अभी तक सत्तानवे साल की उम्र में इन्होंने नोबेल प्राइज प्राप्त किया था दो हज़ार उन्नीस का केमिस्ट्री का। जॉन बर्डीन जो है ये अकेले ऐसे नोबेल लॉरेट हैं, यानी कि नोबेल पुरस्कार विजेता हैं, जिन्होंने फिजिक्स में दो बार नोबेल जीता है, 1956 और 1972, यानी एक ही विधा में दो बार नोबेल जीतने वाले केवल एक व्यक्ति हैं, जॉन बार्डीन। मैडम क्यूरी ने भी दो बार नोबेल जीता है, बट एक बार इनको 1903 में नोबेल दिया गया था फिजिक्स के लिए और एक बार 1911 में इन्हें दिया गया था केमिस्ट्री के लिए। मुझे लगता है दो अलग अलग विधाओं में नोबेल जीतना एक बड़ी बात है, एक ही विधा में जीतने के। पहला नोबेल प्राइज जो शांति का दिया गया था, शांति पुरस्कार जो था वो Henry Dunant Red Cross Society के जन्मदाता को दिया गया था 1901 में, और जबकि फिजिक्स का जो पहला नोबेल था वो रॉन्टजन को दिया गया था 1901 में, ठीक है। ह्यूमन माइंड की इन्होंने इमेज खींची थी उसके लिए। अभी तक नौ लोग ऐसे हुए हैं जो भारतीय रहे हैं और उनको नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ। पहला नोबेल प्राप्त हुआ था रविन्द्रनाथ टैगोर को 1913 में गीतांजलि के लिए, सीवी रमन को 1930 में, और अभी हाल ही में जो प्राप्त हुआ है वो अभिजीत बनर्जी को 2019 में इकोनॉमिक साइंस यानी कि अर्थशास्त्र में प्राप्त हुआ है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। 6 अक्टूबर 2021 को पेरिस जलवायु समझौते की पुष्टि करने वाला अंतिम देश कौन सा बन गया है? देखिए पेरिस जलवायु समझौता जो है ये 2015 में आया था, और क्यों आया था? ताकि ग्लोबल वार्मिंग से लड़ा जा सके। ग्लोबल वार्मिंग क्या है? ग्रीन हाउस गैसेस का इमिशन होता है, जिसकी वजह से हमारे पृथ्वी का जो टेम्परेचर है वो काफी बढ़ चुका है, और इसके बारे में आप काफी कुछ जानते भी हैं। तो पेरिस जलवायु समझौते में 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल अपनाए गए कि भाई ऐसा करते हैं हम लोग इन गोल्स को हासिल करने का लक्ष्य करेंगे और 2030 तक प्रत्येक कंट्री इसको हासिल करेगा। उस टाइम यूएन में जितने भी मेंबर थे 193 मेंबर थे, अब तो 194 है। तो 193 मेंबर्स ने क्या कर दिया था, इस पर आ, साइन तो कर दिए थे बट इस समझौते को अपने देशों में लागू नहीं किया था। इनमें से एक देश टर्की भी था। टर्की जी ट्वेंटी देश यानी कि 20 देशों में जो ग्रुप 20 में आते हैं उनमें से इसको रेटिफाई करने वाला यानी अब इस समझौते के अपने देश में लागू करने वाला अंतिम देश है। बाकी सभी 19 देश और यूरोपियन यूनियन इसको लागू कर चुके हैं।
जी ट्वेंटी को टर्की ने इतनी देर से क्यों लागू किया? जी ट्वेंटी का मतलब आपका पेरिस जलवायु समझौते का जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है उनको इतनी देर से क्यों लागू किया? एक्चुअल में क्या है, उसमें दो क्राइटेरिया है, एक सूची वन है और एक सूची दो है। सूची वन में उन देश को रखा गया है जो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट में बहुत आगे हैं, जिनका औद्योगिक विकास बहुत ज्यादा हो चुका है, और सूची दो में उन देशों को रखा गया था जिनका औद्योगिक विकास अभी उतना नहीं हुआ है, या आप उन्हें कह सकते हैं कि वो विकासशील देश है। तो टर्की ने कह रहा था कि और जो सूची वन में है उन्हें ज्यादा कड़े रिफॉर्म्स अपने यहाँ लागू करने हैं, सूची दो में जो देश है उनके लिए थोड़े से रिफॉर्म जो है वो थोड़े से ढीले डाले कि ठीक है कर लेना तुम लोग ऐसे वैसे। तो टर्की कह रहा था नहीं भैया हमको सूची वन में मत रखो क्योंकि हम भी अभी विकासशील देश है, लेकिन उनको सूची वन में डाल दिया गया था। इसीलिए कह रहा था पहले हमें सूची टू में लाओ तब हम आपका ये यहाँ पे रेटिफाइड करेंगे। तो हाल फिलहाल उसके टू सी, सूची टू में तो नहीं लाया गया, सूची दो में नहीं लाया गया है, लेकिन फिर भी उसे कुछ मामलों में रिफॉर्म में ढील दी गई है और ऐसे में टर्की जो है वो अब रेटिफाइड करने के लिए तैयार हो गया है। टर्की में वर्तमान समय में अगर देखा जाए तो तैयब एर्दोगन की सरकार है। आप जो मेरे पीछे तस्वीर देख रहे हैं वो तैयब एर्दोगन की है। और यहाँ पर जो राजधानी है टर्की की, टर्की की राजधानी है अंकारा, और टर्की की राजधानी है हाँ, अंकारा, और मुद्रा चलती है लीरा। टर्की की मुद्रा क्या है? लीरा जो है वो मुद्रा है। आर्मेनिया की राजधानी आप बता सकते हैं, आर्मेनिया की राजधानी है येरेवन। ये राजधानियां जरूर याद रखें, कैपिटल जरूर याद रखें। बुल्गारिया की सोफिया होती है, अजरबैजान की बाकू, अजगर भाईजान की बाकू। <laughs> इनका नाम अजरबैजान जब भी आता है ना, अजरबैजान पढ़ता हूँ तो अजगर भाई, अजगर भाईजान की बाकू, इसको याद रखिएगा, येरेवन, ठीक है। इस time it is time we started caring for our, बिल्कुल टंका टर्की के अंकारा और लीरा है। इसके अलावा अगर हम लोग बात कर लें तो जी ट्वेंटी की समिट पूछी जा सकती है कि जी ट्वेंटी की समिट कहाँ कहाँ होगी। जी ट्वेंटी की जो समिट 2020 में हुई थी वो आपकी हुई थी सऊदी अरबिया में। कहाँ पे हुई थी? सऊदी अरेबिया में। और ये अभी काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहेगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट Current Affairs रहेगा। 2021 का जो होने वाला है वो आपका इटली में होगा। कहाँ पर होगा? इटली में। 2022 का जो होने वाला है, पहले हम लोग करने वाले थे, बट इंडोनेशिया ने कह दिया कि भाई हम 2022 का हम कर लेते हैं, 2023 का तुम कर लेते हो। तो हम लोग कहा ठीक है चलो 2023 का हम लोग कर लेते हैं, तो इंडिया करेगा। और जी ट्वेंटी के वर्तमान समय में हमारे जो शेरपा बनाए गए हैं वो कौन बनाए गए हैं? जी ट्वेंटी के हमारे जो शेरपा बनाए गए हैं वो बनाए गए हैं पीयूष गोयल जी, केंद्रीय वाणिज्य उद्योग मंत्री। तो पीयूष गोयल जी जो है वो हमारे लिए शेरपा है, यानी कि जी ट्वेंटी को लेकर के जो कुछ भी होगा वो यही करेंगे। तो 31 अक्टूबर 2021 से जलवायु शिखर सम्मेलन से पहले आया, कॉप 26 के रूप में जाना जाएगा। इस बार का जो क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस होने वाली है, इस बार का जो क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस होने वाली है वो कहां पर होने वाली है? जो क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस कॉप 26 है ये आपकी ग्लासगो में होने वाली है। सर ये ग्लासगो कहाँ है? ग्लासगो स्कॉटलैंड में है। स्कॉटलैंड कहाँ है? अब ये मत पूछो हमसे स्कॉटलैंड कहाँ है, ये ना पता तो फिर रहने दो, फिर छोड़ दो Current Affairs पढ़ना। ग्लासगो जो है स्कॉटलैंड में है। कॉप 26 यानी कि जलवायु शिखर सम्मेलन कहां पर होने वाला है? ये यहां पर। अच्छा, अभी हाल ही में इंटरनेशनल एक क्लाइमेट समिट हुई है, इंटरनेशनल क्लाइमेट समिट अभी सितंबर में हुई, ये कहां पर आयोजित हुई थी? देखें जरा कितने लोगों को याद है। अंतरराष्ट्रीय जलवायु सम्मेलन, इसकी अध्यक्षता किसने की थी और ये कहां पर आयोजित हुआ था? हम्म, हाँ, स्कॉटलैंड, ठीक है। बैकग्राउंड में साउंड आ रहा है किस तरीके का, किस तरीके का साउंड आ रहा है? बैकग्राउंड में साउंड आ रहा है किस तरीके का, किस तरीके का साउंड आ रहा है? कोई साउंड नहीं है, एकदम चकाचक है। रेडियो फ्रीक्वेंसी डिस्टॉर्शन, अब ठीक है, अच्छा आ गया होगा, अच्छा अच्छा अभी ठीक है। हाँ, तो इंटरनेशनल क्लाइमेट समिट जो है वो अभी हाल ही में इंडिया में हुई थी। कहाँ पे हुई थी? इंडिया में, और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसको संबोधित किया था। याद आया? नहीं याद आया? कोई बात नहीं, अब याद कर लो। अंतर्राष्ट्रीय जलवायु सम्मेलन जो है वो इंडिया में हुआ था। अंतर्राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन सम्मेलन जो है कॉप 26 जिसे हम जानेंगे वो ग्लासगो में होगा। अच्छा, एक दो चीज मैं और आपसे पूछना चाहता हूं, एक दो चीज मैं और आपसे पूछना चाहता हूं। कार्टाजेना प्रोटोकॉल का नाम सुना है? प्रोटोकॉल का, कार्टाजेना प्रोटोकॉल, कार्टाजेना प्रोटोकॉल, ये बताइए ये किससे संबंधित है और कब लागू हुई। इसके अलावा आप ये भी बताइए कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ये किससे संबंधित है, यानी कि ये क्यों आयोजित किए गए थे या ये किस सेट, सेट ऑफ रूल है। प्रोटोकॉल सेट ऑफ रूल होते हैं। क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है ये आप मुझे बताओ। क्रोटो, क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है ये आप मुझे बताओ, फटाफट बताओ। तो कार्टाजेना जो प्रोटोकॉल है भाई ये है जैव विविधता से संबंधित। किससे संबंधित है? जैव सुरक्षा से संबंधित है, जिसे आप बायोसेफ्टी भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? बायोसेफ्टी भी कह सकते हैं। याद रखिएगा, यही पूछा जाता है कि कार्टेजेना प्रोटोकॉल का संबंध किससे है। 2000 में इसको लाया गया था और 2003 से इसको रेटिफाइड कर दिया गया है, यानी कि 2003 से ये लागू है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है ये 1987 में आया था और 1989 से इसको लागू कर दिया गया है। ये आपका ओजोन लेयर संरक्षण से है। किससे है? ओजोन परत संरक्षण से संबंधित है। किससे संबंधित है? ओजोन परत संरक्षण से संबंधित है। अच्छा, क्योटो प्रोटोकॉल ये आपका जो है ये आपका 1992 में आया था, 1992 में। ये ग्रीन हाउस गैसेस से संबंधित है। ये किससे संबंधित है? ग्रीन हाउस गैसेस से संबंधित है। और आपका जो पेरिस जलवायु समझौता है वो इस सदी के अंत तक पृथ्वी के टेम्परेचर को 2 डिग्री तक कम करना है, या हो सके तो 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड तक कम करना है, डिग्री सेल्सियस तक कम करना है। ये पेरिस क्लाइमेट है। तो पेरिस क्लाइमेट जो समझौता है वो ग्लोबल वार्मिंग से ज्यादा संबंधित है। किससे संबंधित है? ग्लोबल वार्मिंग से। तो इसको थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना चाहिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। वॉइस क्लियर नहीं आ रहा है अभी भी? क्या वॉइस क्लियर नहीं आ रहा है? ठीक है यार, मैंने जहां से पढ़ा वहां तो मुझे 1992 में इसको रेटिफाइड करने को बोला गया। ठीक है, हाँ बायोडाइवर्सिटी नहीं, बायोसेफ्टी, बायोडाइवर्सिटी अलग है। अच्छा, हम लोग बात कर रहे हैं टर्की की, तो टर्की आपको यहाँ पे नजर आएगा। टर्की से जुड़ी हुई एक जानकारी और देख लीजिए, ये काला सागर के आसपास है। काला सागर के जो आसपास के देश हैं उनमें है यूक्रेन, यूक्रेन के बाद रसिया, रसिया के थोड़ा सा नीचे अगर आप देखेंगे तो आपको मिलेगा जॉर्जिया, जॉर्जिया के नीचे मिलेगा आपको आर्मेनिया, आर्मेनिया के बगल में, आर्मेनिया के ना ना आर्मेनिया नहीं आएगा इसमें, आर्मेनिया काला सागर को टच नहीं कर रहा है, माफी चाहूंगा, आर्मेनिया काला सागर को टच नहीं कर रहा है। फिर आपका आ जाएगा टर्की, फिर आपका कौन सा आ जाएगा, टर्की। तो टर्की के बाद अगर आप इधर चले जाएं तो उधर आपको मिलेगा बुल्गारिया, बुल्गारिया के बाद रोमानिया, रोमानिया, तो यही है। तो कितने देश हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः, छः देश ऐसे हैं जो काला सागर को टच करते हैं, ठीक है। और यहीं पर है सी ऑफ अजोव, यहीं पर बवाल करता रहता है रसिया। पेरिस एग्रीमेंट 22 अप्रैल 2016 को साइंड हो गया था और इफेक्टिव है, पेरिस फ्रांस में ये है। तो ये तो पहले ही बता चुके हैं, 2015 में ये आया था, ठीक है, कर लेंगे, हाँ जी एकदम क्लियर है। चलो आगे चलते हैं। हाँ यार चिढ़ाओ नहीं कि आवाज़ क्लियर नहीं है ना, पढ़ लो शांति से पढ़ लो, ये बच्चों वाली क्या हरकतें करते हो सर जी, देखो ये आवाज़ नहीं आ रही, सही कोई दिक्कत हो तो वाकई बताया करो। 2023 में पहली बार अफ्रीकी पैरालंपिक खेलों की, ये अफ्रीकी पैरालंपिक हैं, कंफ्यूज मत होना, है ना। अभी पैरालंपिक कहाँ पे हुए, टोक्यो में हुए। उसका मस्कट कौन था, उसका मस्कट सोमाइटी था, उसका मस्कट कौन था, सोमाइटी था, ठीक है। भारत ने टोक्यो पैरालंपिक में कितने पदक जीते हैं, 19 पदक जीते हैं। कितने पदक जीते हैं, 19। तो ये कहां पर होने वाला है, ये आपका घाना में आयोजित किया जाएगा। अच्छा, घाना में 2023 में मैंने आपको एक और चीज बताई थी कि 2023 में घाना में कुछ और भी होने वाला है, क्या होने वाला है बता सकते हो? 2023 में वर्ल्ड यूनेस्को ने, किसने, यूनेस्को ने घाना की राजधानी अकरा, अकरा को वर्ल्ड बुक कैपिटल घोषित किया है। 2023 के लिए किसको वर्ल्ड बुक कैपिटल घोषित किया है, विश्व पुस्तक राजधानी के रूप में अकरा को घोषित किया गया है 2023 में। तो घाना से जुड़ी हुई दो न्यूज थी चर्चा में। घाना की राष्ट्रीय पैरालंपिक समिति ने बताया कि पैरालंपिक खेलों की मेजबानी 2023 में होगी और ये 13वें संस्करण का मेजबानी होगा। घाना मैं आपको दिखा देता हूं, घाना आप देख सकते हैं, ये आपका घाना है। थोड़ा जूम कर दूं क्या, लो अब देखो जूम में दिखेगा, ये दिख रहा है घाना आपको, तो ये आपका घाना है। घाना के बगल में टोगो है, टोगो के बगल में बेनिन वगैरह है, तो ये आपको देख लेना है। घाना की राजधानी क्या हो गई, अकरा हो गई, ठीक है। यहाँ पर देख लो, ये है लेक विक्टोरिया, विक्टोरिया झील यहाँ पर है। यहाँ पर आप देखो ये टंगानिका झील है, है ना, झील वगैरह जरूर देख लिया करो। ये नियासा झील है, इधर जिम्बाब्वे वगैरह आ रहा है। मैप तो ऐसी चीज़ है कि बैठ जाया करो देखते रहा करो, बैठ देखते रहा करो पूरा मैप, अफ्रीका पूरा देख डालना आज, है ना। ये चाड झील है, तो आज जितना अच्छा उससे आप मैप देख सकते हो उतना आप कोशिश किया करो कि कम से कम 1-2 मिनट डेली मैप देखा करो। तो घाना की राजधानी क्या है, अकरा। मुद्रा यहाँ पर चलती है सेडी, सेडी मुद्रा चलती है यहाँ पर, ठीक है। और नाना जी जो हैं अकूफो अड्डो वर्तमान समय में यहाँ पे प्रेसिडेंट है। घाना के प्रेसिडेंट कौन है, राष्ट्रपति नाना अकूफो अड्डो।
हाल ही में मेल्ट वाटर चैंपियन टूर्नामेंट किसने जीता है? तो मेल्ट वाटर चैंपियन टूर्नामेंट ये पहली बार हुआ है। कब हुआ है? पहली बार हुआ है। क्या हुआ है? पहली बार। तो इसको किसने जीता है? इसको मैग्नस कार्लसन ने जीत लिया। अच्छा, फूमजिले मलाम्बो नगुका ने क्या जीता है? इन्होंने अभी हाल ही में आपका जीता है ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड। कौन सा अवार्ड? Global goalkeeper award. आप देख रहे होंगे मैं कुछ हिंदी में लिख रहा हूं, कुछ अंग्रेजी में लिख रहा हूं, वो इसलिए ताकि दोनों बच्चे खुश रहे, हिंदी और अंग्रेजी वाले। थोड़ा हिंदी लिख देता हूं, थोड़ा अंग्रेजी लिख देता हूं। Global goalkeeper award S V Saraswati और Bhanumati Ghiwala Indian Florence Nightingale award, national Florence Nightingale award से सम्मानित किया गया। फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड से सम्मानित किया गया है किनको? एस वी सरस्वती और भानुमति घीवाला को। ठीक है, बहुत बढ़िया। मैं बताओ अच्छा था। हाँ, आगे आते हैं। विश्व शतरंज चैंपियनशिप में मैग्नस कार्लसन ने फाइनल में, मतलब मैं बताओ अच्छा था, मैं समझा नहीं, अच्छे से बताओ ये कह रहे हो क्या? तो एक लाख डॉलर जो है उसको जीत लिया है और ये पहली बार शतरंज टूर्नामेंट हुआ है। एक साल दस महीने तक चला लगभग ये। बाईस नवंबर 2020 से शुरू हुआ था, चार अक्टूबर 2021 तक चला। चेस 24.com पर इसका आयोजन किया गया था, लेकिन इसकी रेटिंग जो है वो फिडे ने काउंट नहीं की है। किसने काउंट नहीं की है? फिडे ने। फिडे का मुख्यालय कहां पर है? अंतर्राष्ट्रीय शतरंज का मुख्यालय कहां पर है? और ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के अध्यक्ष कौन है? ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के वर्तमान समय में आपके अध्यक्ष जो है वो है संजय कपूर। भारत में कुल कितने ग्रैंड मास्टर हो चुके हैं? भारत में अब 17 ग्रैंड मास्टर हो चुके हैं। सत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन है? ऋत्विक राजा। सत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? ऋत्विक राजा जो है वो आपके सत्तरवें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। ठीक है, याद रखना। हाँ, लुसैने स्विट्जरलैंड में है इसका मुख्यालय। ठीक है, मैं बताऊं अच्छे से बताएंगे किसी दिन जब टाइम ज्यादा होगा। आज टाइम थोड़ा सा कम है इसलिए थोड़ा जल्दी जल्दी करा रहे हैं। हॉकी इंडिया ने 2022 राष्ट्रमंडल खेलों में बाहर होने का निर्णय ले लिया। यह खेल कहां पर आयोजित होने वाले थे? हॉकी इंडिया ने राष्ट्रमंडल खेलों से बाहर होने का निर्णय लिया। कॉमनवेल्थ में हॉकी इंडिया नहीं खेलेगी, ऐसा क्यों? सब कुछ हर्ट करना, लेकिन जयकांत सिकरे का ईगो मत हर्ट करना। ईगो मतलब बर्मिंघम में ये गेम होने वाले थे और हमारा junior hockey championship world cup जो होने वाला था वो इंडिया में होने वाला था, उड़ीसा में। इंग्लैंड वालों ने कह दिया हम नहीं आएंगे। बोले काहे नहीं आओगे? कहें भारत में कोरोना वायरस बहुत है, हम नहीं आएंगे। इसके अलावा अगर आपने न्यूज़पेपर पढ़ा होगा तो एक वीक पहले, दो वीक पहले इंग्लैंड वाले जो हैं वो बहुत कायदेपंथी, मतलब परमपंथी कर रहे हैं। भाई साहब वो कह रहे हैं कि कोविशील्ड लगाए हो, कोवैक्सीन लगाए हो, हम नहीं मानेंगे, इंडिया का वैक्सीन सर्टिफिकेट हमारे यहाँ वैलिड नहीं है। अगर आपको इंग्लैंड आ रहे हैं, इंडिया से आ रहे हैं, तो आपको दस दिन का क्वारंटाइन झेलना पड़ेगा।
ये कौन सी बात हुई कि इंडिया का सर्टिफिकेट ही वैलिड नहीं है। भाई हमारे विदेश सचिव गुस्सा गए, हमारे विदेश मंत्री गुस्सा गए। विदेश मंत्री जयशंकर जी ने कहा कि भैया ऐसा है, कायदे में हो जाओ, नहीं तो हम भी यही करेंगे। फिर इंडिया ने भी यही किया कि इंग्लैंड से जो लोग आ रहे थे उनका सर्टिफिकेट को इनवैलिड कर दिया और बोला कि आप ऐसा नहीं करोगे, अगर ऐसा करोगे तो हम भी आपके साथ ऐसा करेंगे। फिलहाल फिर कल अपडेट आई है, कुछ कुछ देर पहले की न्यूज है, देखो सात अक्टूबर की न्यूज है, तेईस बीस की। कोरोना वायरस के लाइव अपडेट में यूके ने क्या किया है कि अब जो भी इंडिया के फुली वैक्सीनेटेड लोग हैं, इंडियन जो भी फुली वैक्सीनेटेड है, उनको क्वारंटाइन नहीं होना पड़ेगा। तो मामला यही है, उन्होंने कहा कि हम जूनियर हॉकी नहीं खेलेंगे जाके। क्यों नहीं खेलेंगे जाके? क्योंकि वो उड़ीसा में हो रही है, भारत में कोरोना बहुत है। तो भारत ने भी कह दिया हम भी बर्मिंघम हॉकी नहीं खेलेंगे। क्यों? क्योंकि तुम्हारे यहाँ भी कोरोना बहुत है। वैसे उन्होंने इसको इस तरह से नहीं कहा, उन्होंने इसको इस तरीके से कहा कि बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेल और हांगजू एशियाई खेल अट्ठाईस जुलाई से आठ अगस्त तक बर्मिंघम में होंगे और दस से लेकर पच्चीस सितंबर तक आपके एशियाई खेल होंगे। तो भैया दोनों के बीच में हमारे खिलाड़ी बहुत थक जाएंगे और आपके यहाँ कोरोना वायरस तो बहुत ही ज्यादा है, तो हम ऐसा करें आपके पास नहीं आएंगे, आप जो है आप छोड़ दीजिए, हम एशियाई खेल खेलेंगे जाके। तो इस वजह से हॉकी इंडिया ने कह दिया कि भैया अब हम तुम्हारे यहाँ नहीं आएंगे। अच्छा, हॉकी इंडिया के चीफ कौन है, अध्यक्ष कौन है इंडियन हॉकी फेडरेशन के? Gyanendro Ningomba. Federation of international hockey के जो अध्यक्ष हैं वो हैं नरिंदर ध्रुव बत्रा। हॉकी में तो हमारा जलवा है। आगे चलते हैं, तो उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा मैटर क्या है। भारत और किस देश के बीच में अभ्यास जिमेक्स 6 से 8 अक्टूबर 2021 के बीच में अरब सागर में आयोजित किया जा रहा है? तो वह है भारत और जापान। कब से किया जाएगा? 6 से 8 अक्टूबर, मतलब आज खत्म हो जाएगा। तो भारत जापान समुद्री द्विपक्षीय अभ्यास जिमेक्स का पांचवां संस्करण, कौन सा संस्करण? पांचवां। कहां पर आयोजित किया जाएगा? अरब सागर में आयोजित किया जाएगा और इसमें सुरक्षा सहयोग के बीच में बातचीत की जाएगी। फिलहाल आपको अभी मैंने कल ही परसों बताया था कि ऑसिंडेक्स जो है वो इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुआ। इसके अलावा मित्र शक्ति भी अभी आयोजित हुआ। मित्र शक्ति किन दो देशों के बीच आयोजित हुआ? मित्र शक्ति किन दो देशों के बीच में आयोजित हुआ? आठवां एडिशन था ये। मित्र शक्ति किन दो देशों के बीच में आयोजित हुआ? जी, जापान के जो नए पीएम हैं वो हैं फूमियो किशिदा। मैं बिल्कुल बताने वाला था लेकिन उससे पहले ही आपने बता दिया। कभी कभी कुछ भी हमारे लिए भी छोड़ दिया करो। फूमियो किशिदा जो है वो जापान के नए पीएम बने हैं। अभी जो मित्र शक्ति आयोजित हुआ था ये अंपारा में आयोजित हुआ था। कहां पर? अंपारा। अंपारा कहां पे? श्रीलंका। तो ये आपको ध्यान रखना है, मित्र शक्ति अभी आयोजित हुआ इंडिया और श्रीलंका के बीच, ठीक है, याद रखिएगा। आगे बढ़ जाते हैं। जी जी, और सिंडेक्स जो था वो फोर्थ एडिशन था, वेरी गुड, अभी हमने आज ही बताया आपको। जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप पुरुषों की 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन स्पर्धा में शूटर ऐश्वर्य तोमर ने कौन सा पदक जीता है? तो ये मैंने आपको उस दिन भी बताया था कि ऐश्वर्य तोमर जो है वो आपके गोल्ड मेडल जीत चुके हैं। इसके अलावा इन्होंने विश्व रिकॉर्ड की बराबरी भी कर ली है। आप में से कई लोगों ने अभी वीडियो को लाइक नहीं किया, भाई लाइक वाइक कर लो और कम से कम इसे शेयर कर दो। हाँ जी, सूर्य किरण जो है वो नेपाल के साथ हुआ था, बहुत बढ़िया, सूर्य किरण जो है वो नेपाल के साथ हुआ था। तो निशानेबाज ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ने आईएसएसएफ जूनियर विश्व चैंपियनशिप में पुरुषों की 50 मीटर थ्री पोजीशन स्पर्धा में फाइनल में स्वर्ण जीता है और इन्होंने ग्यारह के जूनियर विश्व रिकॉर्ड की बराबरी भी कर ली है। अगर हम देखें तो वर्तमान समय में आईएसएसएफ में टॉप पर इंडिया चल रहा है। ये आपकी जो आयोजित हो रही है ये पेरू की राजधानी लीमा में आयोजित की जा रही है। कहां पर आयोजित की जा रही है? पेरू की राजधानी लीमा में इसको आयोजित किया जा रहा है। दस गोल्ड हासिल कर चुके हैं हम लोग, आठ सिल्वर और चार ब्रॉन्ज, कुल मिला के बाईस पदक जो है वो हमने हासिल किए हैं। इसमें हम पहले नंबर पर चल रहे हैं इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन की जूनियर चैंपियनशिप में। ये कहां पर आयोजित हो रही है? पेरू की राजधानी लीमा में। ठीक है, चलो नमाया कपूर के बारे में इसी के बारे में बताया था। किस भारतीय महिला हॉकी खिलाड़ी ने सर्वश्रेष्ठ महिला का खिलाड़ी का अवार्ड जीता है? तो ये है आपकी गुरजीत कौर। जो तस्वीर आप देख पा रहे हैं गुरजीत कौर, और ये है हरमनप्रीत कौर। ये कौन है? हरमनप्रीत कौर। पुरुषों में हरमनप्रीत कौर ने ये अवार्ड जीता है और महिलाओं में ये अवार्ड आपका आपका गुरजीत कौर ने जीता है। जबकि नंगोबम बाला देवी ने आपका प्लेयर ऑफ द ईयर का खिताब जीता था। ठीक है, sports player of the hockey player of the year का खिताब जीता था। स्मृति मंधाना ने अभी हाल ही में एक उपलब्धि हासिल की है। उन्होंने पिंक बॉल टेस्ट में पिंक बॉल टेस्ट में अपना पहला शतक बना लिया है। तो हरमनप्रीत सिंह, गुरजीत कौर ने अभी हाल ही में बेस्ट प्लेयर अवार्ड जीते हैं India sweep international hockey honours में। तो ये सर्वश्रेष्ठ खिलाफ जीते हैं। इसके अलावा सविता पुनिया और पिया श्रीजेश ने सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर का अवार्ड यहां पर जीता है। तो भारतीय खिलाड़ियों कोच ने आठ अलग अलग वर्गों में ही बाजी मारी है। तो हरमनप्रीत सिंह और गुरजीत कौर याद रखिएगा। मासिक धर्म से जुड़ी हुई परेशानियों के लिए निपटने के लिए स्वच्छ कार्यक्रम किस राज्य ने शुरू किया है? तो ये स्वच्छ कार्यक्रम जो है ये आंध्र प्रदेश सरकार ने शुरू किया है, ताकि कई सारे सैनिटरी नैपकिन जो है वो वितरित किए जा सके। प्रत्येक महिला छात्र को कुल 120 सैनिटरी नैपकिन जो है वो प्रतिवर्ष आवंटित किए जाएंगे। तो आंध्र प्रदेश सरकार ने शुरू किया है स्वच्छ कार्यक्रम जो महिला के व्यक्तिगत स्वास्थ्य को प्राथमिकता देगा। ये आंध्र प्रदेश की बात करें तो आंध्र प्रदेश में वाईएसआर जगन्ना कॉलोनी योजना है ना, इंडिया का पहला एम्बुलेंस नेटवर्क जो पशुओं के लिए चलाया गया, चेउथा स्कीम जिसमें पिछहत्तर हजार रुपये बेनिफिट दिए जाते हैं, संपूर्ण पोषण स्कीम आंध्र प्रदेश का है। आंध्र प्रदेश में तीन राजधानी विशाखापट्टनम, अमरावती और कुरनूल है। ठीक है, इसके अलावा अगर हम लोग बात करें तो चीफ मिनिस्टर येदुगिरी संदनीति जगनमोहन रेड्डी, जिन्हें वाईएसआर भी कहा जाता है, वाईएसआर जगनमोहन रेड्डी भी कहते हैं। गवर्नर विश्वभूषण हरिचंदन है। स्टेट बर्ड इंडियन रोलर है। स्टेट एनिमल ब्लैक बक यानी कि काला हिरन है। स्टेट ट्री नीम का पेड़ है। स्टेट डांस जो है वो कुचिपुड़ी, कुचिपुड़ी बहुत बार पूछा गया है कि किस स्टेट का डांस फॉर्म है, तो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों में आपको ये मिलेगा। नागार्जुन सागर की बात की जाए तो ये भारत का सबसे बड़ा on the basis of area, ये आपका on the basis of area सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है नागार्जुन सागर टाइगर रिजर्व। लोकसभा में 25 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं। स्टेटहुड की बात करें तो 1 नवंबर 1956 को स्टेटहुड हुआ था। जबकि देश का सबसे बड़ा नेशनल पार्क जो है वो आपका हेमिस नेशनल पार्क है। ये मैंने आपको बताया टाइगर रिजर्व, ये सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है। डिस्ट्रिक्ट की बात की जाए तो 13 डिस्ट्रिक्ट है। अरूप कुमार गोस्वामी जो है वो वर्तमान समय में आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस है।
भारत का पहला ई फिश मार्केट, मच्छी ले लो, मच्छी ले लो, मच्छी ले लो, अब ऐसा नहीं करना पड़ेगा, आप फिश वाले के जरिए जो भी मछलियां चाहें वो डायरेक्टली खरीद सकते हैं। तो इसको किस राज्य ने लॉन्च किया है? इसको लॉन्च किया है असम सरकार ने। किसने लॉन्च किया है? असम सरकार एक मार्केट एप्लीकेशन लेके आई है जिसका नाम होगा फिश वाले। अब मछलियां भी जो है वो आप ऐप के जरिए खरीद सकेंगे। तो भारत का पहला e fish market application Assam में लॉन्च किया गया है और इसे नाम दिया गया है फिश वाले। ठीक है, असम की बात कर लेते हैं तो असम की हाल ही में जुडिमा वाइन को जीआई टैग प्रदान किया गया। रायमोना टाइगर रिजर्व और देहिंग पटकाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को नेशनल पार्क बना दिया गया, जिसे अब नेशनल पार्क की संख्या पूरे भारत में 106 हो गई है, जबकि असम में नेशनल पार्क की संख्या सात हो गई है। कितने नेशनल पार्क असम में है? सात है नेशनल पार्क असम में। सबसे ज्यादा दस कहां पर है? एमपी में है, और उससे कम नौ जो है वो अंडमान निकोबार में है। अगर राज्यों की बात की जाए तो पहले नंबर पे एमपी है, दूसरे नंबर पे असम है, ये केंद्र शासित प्रदेश है। इसके अलावा पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क जो है जोगी गोपा में खोला गया है। बाकी की डिटेल हम लोग फिर किसी दिन और डिस्कस कर लेंगे, समय की थोड़ी सी पाबंदी है, थोड़ा सा इसको कर लेते हैं। कैपिटल जो है वो दिसपुर है, लार्जेस्ट सिटी गुवाहाटी है। हिमंत बिस्वा शर्मा जो है वो वर्तमान समय में आपके चीफ मिनिस्टर हैं। गवर्नर जो है यानी कि राज्यपाल आपके जगदीश मुखी है। यहाँ पर कई सारी नदियां हैं, ब्रह्मपुत्र प्रमुख नदी है, धनसिरी, कॉपली, सुबनसिरी रिवर जो है state dance form Bihu, Bagurumba, Bhortal, Sattriya प्रमुख स्टेट डांस फॉर्म है। बोडो जनजाति, कचारी, कार्बी, मिसिंग, सोनोवाल, कशरी, मिसमी, तिवा ये प्रमुख जनजातियां हैं। एक सींग वाला गेंडा जो है वो काफी फेमस है काजीरंगा का। काजीरंगा नेशनल पार्क एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है। मानस, नामेरी, डिब्रू साइखोवा, ओरांग। ओरांग नेशनल पार्क का नाम अभी हाल ही में बदल दिया गया। इसका नाम पहले राजीव गांधी नेशनल पार्क हुआ करता था, अब इसका नाम बदल करके ओरांग नेशनल पार्क कर दिया गया है। लोकसभा में चौदह सीटें हैं, राज्यसभा में सात सीटें हैं। छब्बीस जनवरी 1950 को असम को पूर्ण राज्य का दर्जा प्रदान किया गया था। वर्तमान समय में चौंतीस जो है वो यहां पर आपके डिस्ट्रिक्ट है, जिले हैं। ठीक है, बहुत बढ़िया। ठीक है, हाँ जी जी जी। फर्स्ट जो जीआई टैग पूरे भारत में दिया गया था वो दार्जिलिंग की चाय को दिया गया था। किसको दिया गया था? दार्जिलिंग की चाय को दिया गया था। एक बार फिर से कराइए, हाँ ना, एक बार फिर से शेयर कराइए सभी को। देखिए बहुत प्यारा क्वेश्चन आ गया है कि ग्रामीण स्थान पर भारत का पहला 5G network का परीक्षण किस कंपनी ने किया है? तो ये क्या है? भारतीय एयरटेल ने। भारतीय एयरटेल और इरिक्सन ने मिलकर के इसको लॉन्च किया है। कहां पर लॉन्च किया है? दिल्ली एनसीआर के क्षेत्र में एक गांव है, वहां पर इसको लॉन्च किया गया, भाईपुर ब्राह्मण गांव में। ठीक है, तो 5G जो है वो क्या है, आइए बात कर लेते हैं। 5G और 4G में क्या फर्क है? जैसे लेटेंसी, जो डेटा की लेटेंसी होती है, यानी कि जो आपके पास डेटा प्राप्त होता है उसमें 10 मिली सेकेंड का डिले रहता है, जबकि अगर आप 5G use करेंगे तो ये एक मिली सेकेंड का डिले हो जाएगा, एक मिली सेकेंड से भी कम का।
स्पीड की बात करें तो इसमें 20 जीबीपीएस तक आप स्पीड ले सकते हैं, जबकि इसमें 1 जीबीपीएस तक ही मैक्सिमम पीक डेटा रेट आपको मिल सकता था। अगर हम बात करें तो एक बार में एक किलोमीटर एरिया में या एक किलोमीटर, एक स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में केवल सौ हज़ार लोग ही कनेक्शन पा सकते थे और यहाँ पर कनेक्शन डेंसिटी जो है वो काफ़ी बढ़ जाएगी, वन मिलियन बन जाएगी, लेकिन थोड़ा सा ये पर्यावरण के लिए नुकसानदायक भी है। बात की जाए तो एनसीआर रीजन में किया गया, एनसीआर रीजन से कई जुड़े हुए क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं कि एनसीआर में उत्तर प्रदेश में कुल कितने जिले हैं। एनसीआर यानी कि नेशनल कैपिटल रीजन में उत्तर प्रदेश के कुल कितने जिले हैं, तो याद रखिएगा उत्तर प्रदेश के कुल आठ जिले हैं, ठीक है। जबकि अगर आप बात करें पंजाब के, तो पंजाब या हरियाणा के जो आपके देखेंगे तो कुल मिला के तेरह जिले आपको यहाँ पर हरियाणा के देखने को मिलेंगे। उसके बाद दो जिले आपको राजस्थान के देखने को मिलेंगे और एक आपका दिल्ली का है। उत्तर प्रदेश के जिले याद रखिएगा शामली, बागपत, गाजियाबाद, फरीद, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, हापुड़, मेरठ और मुजफ्फरनगर, ठीक है। और भारतीय एयरटेल की बात की जाए तो गोपाल विट्ठल जी वर्तमान समय में आपके सीईओ हैं। फाउंडर इसके सुनील भारती मित्तल थे। सात जुलाई उन्नीस सौ पंचानवे को एयरटेल जो है वो भारत की दूरसंचार कंपनी बनी थी। वर्तमान में भारत की दूसरे नंबर की सबसे बड़ी दूरसंचार कंपनी है। ऑपरेटर्स के मामले में वोडाफोन इंडिया जो है वो भारत की सबसे बड़ी कंपनी है जो ऑपरेटर्स रखती है। जियो जो है पिछले साल थोड़ा सा ऑपरेटर के मामले में पहले नंबर पे थी, लेकिन अभी हाल ही में वोडाफोन इंडिया ने फिर से कुछ बैकअप किया है। शायद मुझे लगता नहीं कि वोडाफोन इंडिया टॉप पर होना चाहिए, बट आप कहीं मैंने पढ़ा था कि वोडाफोन इंडिया जो है वो ऑपरेटर के मामले में यानी कि नंबर ऑफ जो कस्टमर है वो उनके पास सबसे ज़्यादा है। तो 5 अक्टूबर 2021 को केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय ने औद्योगिक पार्क रेटिंग प्रणाली का कौन सा संस्करण जारी किया है? तो ये उन्होंने जो संस्करण जारी किया है इसमें यहाँ पे दूसरा संस्करण था और इसमें औद्योगिक पार्क यानी कि इंडस्ट्रियल पार्क जो आपके स्टेट डेवलप कर रहे हैं उसमें कर्नाटक और त्रिपुरा को चैलेंजर की श्रेणी में रखा गया है, जबकि एक सौ पिचासी को आपका एस्पायरर डिस्ट्रिक्ट की श्रेणी में रखा गया है। तो आपको याद रखना है कि केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय पीयूष मंत्री पीयूष गोयल जी के पास है, उन्होंने दूसरा संस्करण इसका लॉन्च किया। अगला प्रश्न, हाल ही में शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए चैंपियंस ऑफ चेंज अवार्ड से सम्मानित किसे किया गया? चैंपियंस ऑफ चेंज अवार्ड से बात की जाए तो ये right answer is Sarita Singh. Shailendra Singh को अभी हाल ही में बहलर कछुआ अवार्ड दिया गया था, बहलर टर्टाइज अवार्ड से सम्मानित किया गया था। साइरस पूनावाला को आपका लोकमान्य तिलक अवार्ड से सम्मानित किया गया, लोकमान्य तिलक अवार्ड। संदेश जिंगम जो है प्लेयर ऑफ द ईयर के हिसाब अवार्ड से सम्मानित किए गए थे। तो right answer is Sarita Singh. Sarita Singh को ये उनके interactive forum of Indian economy द्वारा चैंपियन चेंज अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये शिक्षा के क्षेत्र में उनको योगदान दिया गया है। वे प्रियदर्शनी ग्रुप ऑफ स्कूल्स की मैनेजिंग ट्रस्टी हैं और उन्हें ये पुरस्कार महाराष्ट्र के राज्यपाल श्री भगत सिंह कोश्यारी द्वारा दिया गया है। ठीक है, आ गया है समझ में? क्या हो गया, फिर लड़ गया?
क्यों आपस में लड़ जाते हो भाई? महाकाल तुम्हारी लड़ाई होती है रोज रोज, मैं देखता हूँ तुम्हें बड़ी दिक्कत हो जाती है। क्यों बोलते हो किसी का नाम ले लेके बार बार? इसीलिए मैं ब्लॉक करता हूँ तुमको। भारत में कौन सा राज्य सूक्ष्म कणों का सबसे बड़ा उत्सर्जक है? देखिए, आप क्लास का माहौल सही नहीं रखेंगे तो बच्चे यहाँ पर जो नए आएंगे वो चले जाएंगे और इससे मेरी पूरी मेहनत बेकार हो जाएगी। और मैं देखता हूँ कि कोई चीज़ कॉमन हो चाहे ना हो, तुम जरूर कॉमन होते हो, तुम्हारा ही बवाल हो रहा होता है किसी ना किसी से। ठीक है, तुमने कुछ बोला होगा ना, वो ऐसे पागल थोड़ी ना तुमको गाली देना शुरू कर देगा। बाकी को नहीं दे रहा है, तुम्हें ही क्यों दे रहा है? तुमने कुछ बोला होगा शुरू में, जरूर छेड़ा जरूर होगा उसको। देख लूंगा, कमेंट देख लूंगा। वर्चुअल बवाल नहीं। और मनीषा जी आप भी थोड़ा सही से रहिए, ये कोई तरीका नहीं है बात करने का। आपको मैं ब्लॉक कर रहा हूं मनीषा सिंह जी, आप कभी इस पर कमेंट नहीं कर पाएंगे। भारत में कौन सा राज्य सूक्ष्म कणों के सूक्ष्म कणों का सबसे बड़ा उत्सर्जक है? फेक आईडी थी, मैंने ब्लॉक कर दी, ठीक है। आप खुद आप उसका कमेंट नहीं नजर आएगा तुमको, और जिसका कमेंट आपको अच्छा नहीं लगता आप खुद उसको ब्लॉक कर सकते हो ना, वो आपका कमेंट देख पाएगा ना आप उसको देख पाओगे। ब्लॉक करो, इग्नोर करो, लड़ाई करने शुरू कर देते हो। मैं कुछ पढ़ा रहा था, पता नहीं क्या पढ़ा रहा था, कुछ बताने जा रहा था, तुम लोग मतलब एकदम ऑफलाइन वाली फीलिंग ला देते हो कभी कभी। भारत में कौन सा राज्य सूक्ष्म कणों का सबसे बड़ा उत्सर्जक है? तो उत्तर प्रदेश उभर के ऊपर है, मतलब कि ये पीएम 2.5 जो है ये उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा उत्सर्जक हो रहा है। महाराष्ट्र, गुजरात, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश और बिहार भारत के शीर्ष प्रदूषक राज्यों में भी आए हैं, ठीक है। सबसे कम की बात की जाए तो जम्मू कश्मीर चले जाइए, आपको बढ़िया हवा मिलेगी। हिमाचल चले जाइए, उत्तराखंड चले जाइए, अरुणाचल चले जाइए, नागालैंड, मणिपुर पीएम 2.5 के सबसे कम उत्सर्जक वाले राज्य हैं, ठीक है। चलिए, जिम कार्बेट पार्क का नाम नहीं, गाली नहीं से देनी चाहिए ना, कोई भी बातचीत करनी है आपको कतई गाली नहीं देनी चाहिए, कोई भी हो आप कैसे गाली दे सकते हो। जिम कार्बेट पार्क का नाम बदलकर निम्न में से क्या कर दिया जाएगा? तो रामगंगा नेशनल पार्क कर दिया जाएगा। रामगंगा क्यों? क्योंकि जिम कार्बेट अगर आप गए होंगे तो उसके बीच में से ये रामगंगा नदी जो है वो निकलती है। तो उत्तराखंड के कार्बेट टाइगर रिजर्व का नाम जल्द ही बदल दिया जाएगा और इसका नाम रामगंगा नेशनल पार्क हो जाएगा। तीन अक्टूबर के दिन केंद्रीय वन और पर्यावरण मंत्री अश्विनी चौबे ने जिम कार्बेट नेशनल पार्क का दौरा किया था। इस दौरान अश्विनी चौबे ने नेशनल पार्क का नाम बदलकर रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान करने का ऐलान किया। साल 1936 में इस पार्क की स्थापना के समय इस पार्क का नाम हेली नेशनल पार्क रखा गया था और संयुक्त प्रांत के गवर्नर मैलकम हेली के नाम पर इसको रखा गया था। फिर बाद में जिम कार्बेट कैसे पड़ गया? जो जिम कार्बेट थे ना वो एक बहुत बड़े मतलब वो थे, क्या बोलते हैं उनको, हंटर, शिकारी थे। उन्होंने कई सारे जो मैन किल्ड टाइगर थे उनको खत्म किया था और उसी वजह से एशिया का पहला और इंडिया का पहला नेशनल पार्क, जिसे हेली नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता था, 1956 में इनके नाम पर कर दिया गया था। लेकिन अब इसका नाम एक बार फिर से रामगंगा नेशनल पार्क कर दिया जाएगा। जिम कार्बेट नेशनल पार्क की बात की जाए तो ये भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है, ठीक है। हाँ जी, एक हंटर थे। अगला, हाल ही में दिवंगत प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के किस निजी सचिव व शिक्षाविद का निधन हो गया? उनका नाम था आपका अरविंद शक्ति सिन्हा, सॉरी उनका नाम है शक्ति सिन्हा। तो दिवंगत प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के निजी सचिव रहे शक्ति सिन्हा का भी हाल ही में निधन हो गया। उन्होंने उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे के बीच वाजपेयी जी के साथ मिलकर काम किया था और Vajpayee the years that change India नाम का एक संस्करण भी उन्होंने लिखा है, संस्मरण भी। रावण जो मतलब जिनको हम लोग रावण के रूप में जानते हैं अरविंद त्रिवेदी जी, उनका भी अभी हाल ही में निधन हो गया है। और अभी गट्टू काका का भी निधन हो गया, घनश्याम नायक का, वो भी हम लोग ने कवर किया था। तो टीवी के लोकप्रिय धारावाहिक रामायण में रावण का किरदार निभाने वाले अरविंद त्रिवेदी का बयासी साल की उम्र में निधन हो गया। और अरविंद त्रिवेदी का कैरियर गुजराती रंगमंच से शुरू हुआ था। अरविंद त्रिवेदी को असली पहचान साल उन्नीस सौ सत्तासी में आए दूरदर्शन में प्रसारित रामायण से मिली थी। अब बारी है आज के वन लाइनर की। स्तन कैंसर जागरूकता माह प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? एक से इकतीस अक्टूबर को। रसायन विज्ञान साल 2021 में नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? बेंजामिन लिस्ट और डेविड मैकमिलन को। हाल ही में मेल्ट वाटर चैंपियन शतरंज टूर खिताब किसने जीता है? मैग्नस कार्लसन ने। हॉकी इंडिया ने 2022 राष्ट्रमंडल खेलों से बाहर होने का निर्णय लिया है। यह खेल कहाँ आयोजित किए जाएंगे? बर्मिंघम में। भारत और किस देश के बीच में समुद्री अभ्यास जिमेक 6 से 8 अक्टूबर 2021 के बीच में अरब सागर में आयोजित किया जा रहा है? जापान। जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप के पुरुषों की 50 मीटर राइफल 3 पोजीशन स्पर्धा में शूटर ऐश्वर्या तोमर ने कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक। किस भारतीय महिला हॉकी खिलाड़ी ने सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी का अवार्ड जीता? गुरजीत कौर। मासिक धर्म से जुड़ी हुई परेशानी से निपटने के लिए स्वच्छ कार्यक्रम किस राज्य ने शुरू किया है? आंध्र प्रदेश। भारत का पहला e fish market application fish वाले किस राज्य ने लॉन्च किया? असम। और 5 अक्टूबर 2021 को ग्रामीण स्थान पर पहला 5G network परीक्षण किस दूरसंचार कंपनी ने किया है? एयरटेल। 5 अक्टूबर को केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय ने औद्योगिक पार्क रेटिंग प्रणाली का कौन सा संस्करण जारी किया? दूसरा। विश्व कपास दिवस कब मनाया जाता है? 7 अक्टूबर को। साहित्य के क्षेत्र में 2021 का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? अब्दुल रजाक गुरना को। हाल ही में शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए चैंपियंस ऑफ चेंज अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? सरिता सिंह को। 6 अक्टूबर 2021 को पेरिस जलवायु समझौते की पुष्टि करने वाला अंतिम जी ट्वेंटी देश बन गया है तुर्की। 2023 में पहली बार अफ्रीकी पैरालंपिक खेलों की मेजबानी कौन सा देश करेगा? घाना। और भारत में कौन सा राज्य सूक्ष्म कणों का सबसे बड़ा उत्सर्जक बना है? P two point five particle Bharat Uttar Pradesh में सबसे ज्यादा है। कार्बेट नेशनल पार्क का नाम बदलकर क्या कर दिया जाएगा? रामगंगा नेशनल पार्क। और हाल ही में प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी, पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के निजी सचिव शिक्षा मित्र का निधन हो गया, उनका नाम क्या था? शक्ति सिन्हा। रामायण में रावण का किरदार निभाने वाले किस लोकप्रिय एक्टर का निधन हो गया? अरविंद त्रिवेदी।
और अब बारी है आज की क्वेश्चन की। कल एक क्वेश्चन मैंने पूछा था कि मानव शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं, तो पसलियों के जोड़े मैंने आपसे पूछे थे। पसलियां मतलब ये जो आपका रिब्स है, ये है रिब्स, जिसपे पूरा छाती और पूरा आपका बॉडी वेट टिका होता है। तो ये आपको सही उत्तर किया है, बारह जोड़ी होती है। मनोज मिश्रा बहुत बढ़िया। पसलियां छाती के आसपास वक्ष में स्थित लंबी घुमावदार हड्डियां होती हैं, जिससे फेफड़े का विस्तार होता है, इसे सांस लेने में सुविधा होती है। कुल मिलाकर इनकी संख्या चौबीस होती है, बारह बाएं और बारह दाएं। ये फेफड़े, हृदय और वक्ष के आंतरिक अंगों की सुरक्षा करते हैं। पसलियां बारह जोड़ी होती हैं। चौपाए प्राणियों में पसलियां वक्ष गुहा को सुरक्षित रखती हैं। सर्प जैसे कुछ प्राणियों में पसलियां पूरे शरीर को ढांचा देती हैं और सुरक्षित रखती हैं। अवनीश रंजन और मनोज मिश्रा, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और आज का हमारा प्रश्न है कि माथा भांगा नदी एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा के रूप में जानी जाती है, ये किन दो देशों के बीच में है? किन दो देशों के बीच में है माथा भांगा नदी? ठीक है, चलिए, सात अक्टूबर को नहीं आया था। ठीक, बहुत अच्छे। और ये जो सिलेक्शन होता है ये आर्बिट्रेरी होता है, मोस्ट ऑफ द लाइक मैं देखता हूँ, फिर उसके हिसाब से इसको सेलेक्ट करता हूँ, तो इसको देख लीजिए फिलहाल। और आप भी परेशान मत होना, मैं अभी मैंने क्या कर दिया है, कमेंट डिलीट कर दिया, लेकिन मैं आप सभी से मेरी गुजारिश है कि अगर आपको कोई कुछ बोलता है, पर्सनली आपको कोई कमेंट करता है, तो आपका व्यक्तित्व तो ऐसा होना चाहिए कि आपको गुस्सा तब आए जब आप चाहें। आपका व्यक्तित्व इतना हल्का नहीं होना चाहिए, पानी की तरह नहीं होना चाहिए, जरा सा पत्थर मारा पूरा पानी हिल गया। चट्टान बनो, एक पत्थर मारा कोई फर्क नहीं पड़ा, दो पत्थर मारा कोई फर्क नहीं पड़ा। हाँ, जब हथौड़ा मार दिया किसी ने तब फर्क पड़ा। बात मेरी समझ पा रहे हैं? तब आपके व्यक्तित्व में परिवर्तन आना चाहिए। ऐसा ना हो गया जरा सा पानी की तरह बुलबुले की तरह फुट से फूट गए। अगला आपको छेड़ रहा है, अगला आपको परेशान कर रहा है और आप छिड़ रहे हैं, आप परेशान हो रहे हैं, आप उसको जवाब दे रहे हैं, तो ये तो बहुत ही हल्के व्यक्तित्व की निशानी हुई ना। तो समझ लो बुलबुला बनना है कि पत्थर बनना है। किसी के छेड़ने से छिड़ गए, किसी के गुस्सा दिलाने से गुस्सा आ जाए, तो मतलब अभी तक आपका व्यक्तित्व पूरी तरीके से विकसित नहीं हुआ है, अभी भी आप इमेच्योर हैं। और अगर आप पूरी तरह से मैच्योर हैं तो कोई कितना भी छेड़े, चल तेरी क्या औकात तू मुझे छेड़े, चल निकल ले जा, ठीक भाई, ठीक ठीक, हाँ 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 है, एक्सेप्ट कर लो, क्या जाता है, मजा आ जाएगा। वो और ज्यादा परेशान होगा, क्योंकि आदमी परेशान तब होता है जो वो करना चाहे और वो ना हो। आप क्या चाहते हो अल्टीमेटली, उसको परेशानी तो करना चाहते हो भाई, जो आपको परेशान कर रहा है आप उसे परेशान करना, तो उसको परेशान करने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप परेशान ना हो। वो आपको मार खूब परेशान कर रहे, कोचे रहे, लेकिन आपको परेशान नहीं होना, आपको चिल बने रहना। देखो वो कितना परेशान हो जाए, खिसिया जाएगा, वो आपको चिढ़ाता रहे, ठीक है भाई ठीक, फिर वो और चिढ़ाएगा और कोशिश, अरे मेरा एफर्ट वेस्ट हो रहा है, मुझे और मेहनत करनी पड़ेगी, वो और मेहनत करेगा, फिर फिर भी आप चिढ़ोगे नहीं। पत्थर बनो, पानी भरने की जरूरत नहीं, पानी भरोगे तो कोई भी भर के ले जाएगा। समझ गए मेरी बात को? चलिए हम्म चलो बाय बाय, टेक केयर, खूब खुश रहो। समझा महाकाल तुम्हारे लिए, आए दिन तुम जो है वो लड़ते ही रहते हो किसी ना किसी से, भिड़ते ही रहते हो। और पहली बात तो अपने ओरिजिनल नाम में आओ, माँ बाप ने कोई नाम रखा है कि नहीं रखा है? भगवान का नाम लिए घूम रहे हो तुम, तुमको कुछ कहते भी नहीं बनता है। नाम हो तुम्हारा तो अपने ओरिजिनल नाम से आया करो। रीजनिंग का बैच आएगा क्या? आएगा भाई, आकेश माहेश्वरी, आकाश माहेश्वरी क्यों नहीं आएगा? रीजनिंग का बैच नहीं आएगा तो खाऊंगा क्या मैं? जरूर आएगा भाई, अपने नाम से आएगा। देखो बाकी सारे बच्चे अपने नाम से आते हैं ना, ये तुम्हारा नाम नहीं हो सकता। ये याद करना पड़ेगा यार। इंडियन रोलर जो है वो मुझे ऐसा लगता है जितने भी साउथ ईस्टर्न हैं, द साउथ ईस्टर्न कह रहा हूँ सॉरी, नॉर्थ ईस्ट राज्य हैं, उनमें सबके हैं। चलो फिलहाल अभी के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much, bye bye, take care, ध्यान रखिएगा। और आज बहुत कम लोग आए थे, सब वीडियो को शेयर वेयर कर दीजिएगा, शायद कल की वजह से नाराज हो गए। ठीक, चलो bye, take care, take care.